Hello Student, कैसे आफ सभी लोग मैं देवतर नदुबाल मेरे पास आरेक सेट है रेलमी का यह में का एक अपडेट मोडल है बट इसका कोई सकमाटक नहीं है बिटमाप नहीं है कोई हाडवेर सुलूशन नहीं है और एक डेट सेट है और यह पोर्ट नहीं बना रहा है और किसी परकार के अंदर अभी नया CPU Unisox है जिसमें इसकी पावर इसी लगी है UMP510G यह सेट जो है यह सोट नहीं है मैं बता दू किसी पर कर रही कोई सोटिंग या कोई रोजी डाल के हम काम नहीं करने वाले और यह सेट कुछ MPL लेकर स्टक हो रहा है पर यह सेट में CPU और MMC का भी काम नही लुँति आए इसी कितने बखक्वल बनाती है यह ईसी कौन से वीडुयो बनाति है कॉन से यह παुझ से वुपिस पहले बनाती है क्या फ्रक्वेंस्य की निकालती है इस एंसी को क्षिक हो तो य मैंने सब कुछ जो मैं आपको बताया है यह सारी चीजें अपडेट करके अपने प्रूपों में डाले हैं टाकि मेरे स्टूदंको ईनका अप्डेट मिल सके से यह स्टूदे को इसी तरह से अपने अबटेट देने वाले जो नए 5G नए ट्रफ हो गया नए 5G के जितने भी मॉडल्स हो गया उनके नए अपडेट हम गुरूपों में डालने वाले हैं जो एक प्राइवेट लिंक की तरह उनको जाएगा जिसमें वह सारे अपने वीडियो देखेंगे प्लस उनके पास में मौके रहते हैं एक साल में है 12 बार हमारे पास बापस आने के और यहां क्योंकि लाइप टाइम मिलता है और हम कभी बैकप का कोई पैसा चार्ज नहीं करते हैं आप एक साल बाद आओ दो साल बाद आओ तीन साल बाद आओ हर महीने आपको 24 तरीकों यहां पर दो दिन की क्लासेस अपने का मौका मिलता है जिसमें आप फोल्डी फोन लाके अपने फोन को आप चेक करवा सकते हैं सुधार सकते हैं या उसके जो काड़ा नहीं फोल्ड का वो पता कर सकते हैं जिसे आपको अपडेट मिलता है प्लस अगर आप इसे टेलिकों में पढ़ना चाते हैं तो सबसे पहले हमारी फेस्व का मैं टाला है तो जाके देख फ्लस दोस्तो हमारी इंसिटीउड में ऐसा नहीं है कि आप आप और दस दिन तक सिर रिबॉलिंग कर रहा है आप दैसली यमनुन विसे 누 Jeans ends in Lights तो हमारा concept थोरा hardcore concept है, concept हमारा concept hardcore concept है, हम दो दिन में अपने सारे component एक master level पर finish करते हैं और तीसे दिन में अपने board की identification क्लियर करते हैं, हमारे पढ़ाने का तरीका काफी unique है और हम technician से teacher तक पढ़ाते हैं, हम support करते हैं अपने student को कि आपको आगे जाके भविच में एक teacher बनना है और इसले टिलिकॉम के बहुत से student आज देश में अलग-अलग सहरों में जाके घौर्ब नामी और गरामी teacher बनके बैठे हुए हैं, आपको भी अगर teacher बनना है और आपको भी अगर पढ़ना है और आपको अगर इस repairing field से एक life opportunities आपको निकालनी है कि आप अगर कुछ बन सकते हैं तो आप एसले टिलिकॉम को जोइन कीजिए, एमडी सर को कॉल कीजिए, हमारे इंसिटूट एक लॉटा इंसूट है जहां पर discipline सबसे ज्यादा है क्योंकि इसी discipline की वज़े से आपने students आपट निकल पाते हैं, so call me for, call करें एसले टिलिकॉम में, call करने का सबसे best time रहता है वो सुबेरे 9 वज़े से 12 वज़े के बीच का रहता है क्योंकि उसके बाद हमारी classes होती है, बाकि आप फिर भी call कर सकते हैं, MD सर से direct call कीजिए, हमारे हाँ cable calling पर teacher ही बात करते हैं, जो आपको भैतर समझा सकेंगे और आपको भैतर ग्यान देंगे, अभी फिलाल इस वीडिय diagram IC का, Unisox IC का, UMP IC का आपको डाग्राम या आपको data seed या आपको इसके core voltage और LDO voltage और सारे voltage समझने हैं, तो मुझे comment करके बताएगा, हमें इसका next video ज़रूँ डाला हूँना, thank you. Hello, कैसे आप सभी लोग में पास एक phone है, Realme का, जिसमें SPD के CPU लगा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले हम इसकी boot sequence देखेंगे, बूटिंग देखेंगे DC का, क्या यह बूट कर रहा है, और यह DC पर कितना ले रहा है, तो रहली बात तो आप देख सकते है कि sorting तो नहीं है, और अब मैं switching करता हूं, इसके trigger करता हूं, basically, power key की trigger करता हूं, तो second के लिए देखता हूं कि क्या यह ले रहा है, तो देखें, यह 012, करके यह ले रहा है, अब देख सकते हैं, 012, और अब इसमें क्या problem है, क्या नहीं अपन डाइगनोस करेंगे, और इसको करेंगे, कि इसको on करें, साइट को, तो, 012 दे रहा है, तो इसका मतलब यह है, कि power activate हो रहा है, अब सबसे पहले है, इसका power frequency चेक करते हैं, करेंगे, और चेक करेंगे, power sequence, multimeter आप लोग को दिख रहा होगा, I guess, ठीक है, सबसे पहले हमने यह चेक करेंगे, speedy में, पर voltage बन रहा है, एडमी चारजिंग आइसी, इसकी, okay है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप देख सकते हैं, कि कुछ voltage आ रहा है, अब बीपीएच लाइन चेक करेंगे, तो बीपीएच भी ओके है, क्योंकि चारजिंग आइसी, okay है, तो अव्यस है कि DC to DC तो ओके होगी, तो charging ही switching करके आगे बेशती है, और इस बीपीएच के capacitor में हमें यह दिखाता है, यहाप आप देख सकते हैं कि एक दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, थाट, नो, दस, टूटल कोईले लगी है, और यह है, एक, यू, इसका पावडर ऐसी का है, यू, एम, पी, फाइब, वन, जीरो, जी, यू, एम, पी, फाइब, वन, जीरो, जी, यह इसका sequence है, तो आईए समझते हैं क्या sequence क्या बूलता है, तो हम फिर इसके आगे consider करते हैं, तो हम अगर इसका sequence समझ में आता है, तो हम समझ सकते हैं कि हाँ, ये बिल्कुल ओके है, तो हम बात करते हैं, ये हमारा एक block diagram है, सबसे पहले एक block diagram को समझ लो, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यूनिसोक का CPU लगा है, UMS512, और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, ये इसका power IC है, UMP510G, चीक है, यहाँ पर हम बात कर सकते हैं, ये इसका power IC है, और ये इसका CPU है, चीक है, और हम sections की बात कर सकते हैं, बड़ी वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, तो फिलाल तो मैं भी यहाँ पर बात करूँगा कि power IC के अंदर यहाँ पर क्या-क्या चीज दी हुई है, और हमें कैसे चेक करना है, कि power IC यहाँ ओके है कि नहीं ओके है, तो power IC के अंदर अगर हम जाएं, तो हम यहाँ पर notice करेंगे, कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि क्या-क्या interface यहाँ आप देख सकते हैं, 32 kWh की frequency है, यह हम चेक पर सते हैं जो कि यह CPU को दे रही है और जो sleep clock बनाते हैं जैसे कि हम कहते हैं और एक clock बना रहा है 26 MHz का तो यह सबसे important है क्योंकि इसी से आपका phone के सारे voltage जो आपके high LDO है वो बनता है प्लस उसके बाद आपका सारा voltage पोर्ड बनता है आपका CPU पोर्ड बनाता है और फिर इसके बाद हम बात करेंगे यह हमारा LDO बना रहा है एक प्लस हमारा DC to DCB है और इसके साथ में हमारे charging ICB है और यहां पर USB 2.0 का सपोर्ट है टाइप सी यहां पर दिया हुआ है इसके अलावा अगर हम यहां पर देखें तो हमें यहां पर क्या-क्या देखने को मिलेगा एक बाइबरेटर सेक्षें आपको देखने को मिलेगा एक और अडियो सेक्षें के अंदर आपको हैंड साइट और रिसीवर का और माइक का सेक्षें पर दिया हुआ है और यह इसका स्टर्चर है आईए आप बात करते हैं इसके तो एक स्क्माटिक हैं हमारे पास में यह करके यह दूसरा मुबाल का एक इसक्माटिक है वो तो है कि फुक्षें सुनिक करके हम इसकर को समझते हैं तो यहां पर हमें समझ अब कि बिसिकली हम्हारे पावर कि कि सतरह वीडियो अगर आपको देखना है तो मैं पड़ेगा क्योंकि इस पूरिण को यह दिया जाएगा फिलाल मैं आपको कुछ यहां पर इंपर इंपरेंट चीज बता सकता हूं यहां पर अगर आप इसको देखें तो यहां पर इसको हम बोलते हैं PMU पावर नीजमेंट और यहां पर देख सकते हैं को बात क्लिक्टर फार्टमाइर यहां पर यहां पर करते हैं यहां सबीत मतलब यहां पर कर नाम हुआ है यहां पर देखने होगे छाज HR है इसका टाइप सी है यह बैट डिटेक्शन है यह फ्यूल के जो आपके बिसिकली जिसमें चार्जिंस सप्लाइज से सीपी सी एन या फिर हम बात करें फ्यूल के जो हमारा बैटरी के टेंपरेचर का सब्सक्राइब करें है वह हमारा जांपर है उसके अलावा कि अफैसर हूव देखने यहां 좋다 आसके असे क्रें हुआ यहां स्पीडी के मुबाल में होते हैं तो भी बैट पर आप देखिए जी रूम्स के रिजिस्टर लगे हुए है डैट मिन कि अगर यह रिजिस्टर निकल जाएंगे तो आपका फॉन यहाँ पर भी बैट लेना बंद कर देगा तो मतलब यह कही ना कहीं कुछ करने जो कि पावर को मिलनी जोरी है आप अपर जैसे इसको बीषट यहां दी गई है और एक पूरी की पूरी LDO सेक्षिन के लिए दी गई है जो कि यहां पर लिखा हुआ है for LDO यह मिलना इसको बहुत ज़्यादा ज़्यूरी है तो आपको समझना ज़्यूरी है कि अगर आप बूर सुकेंस पर जाएं तो पहले आपको यह चेक करना है कि आपके यह जो रेजिस्टर हैं यह बकाइदा में लगे हुए हैं कि नहीं लगे हुए हैं जैसे यह रेजिस्टर यहां लगा हुआ है अगर यह रेजिस्टर निकल जाएगा तो सबसे पहले तो हमें इसी रेजिस्टर पर काम करना है कुछ इसी तरीके से यहां पर सप्लाई पर काम हो यहां पर श्रीड दिए होई है यहां पर बना रहा है और यहां पर तीन और पर इसके टोईकाि जो कि जिसको आप charging coil भी आप बूल सकते हैं तो यह एलेक्स यहाँ पर switching यहाँ पर काम कर रहा है और यह बीडी कोर तो यह अचा यहां से यह चार्जिंग नहीं है आपको बता हूं charging का नहीं है यह बीडी कोड मतलब यह कोड का है यहाँ पर जीप्यू का है यह आप से बग कोई चलू हो गया तो देखिए एक ही पावर के अंदर उन्होंने सारी चीज देने की कोशिश की है है्. मतलब हैं इसके रिजादा दो और यह है nat किसने सेक्षिं मनाया है तो यह model के सब्सक्राइब करार्ण का नोलzess आपको अडिश mask का Leary के सप्लाइब का न्लीम ही है तो और इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हैं कि यह आपके ग्राउंड हों यह यह सारी पर अंदर ग्राउंड होने चाहिए यहां पर आप देख सकते हैं कि यह बाइबरेटर कंट्रोल की सप्लाई है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको यहां पर आपको बनते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारा जो पावर वो बिल्कुल एक्टिवेट है तो कुछ इसी तरीके से वॉल्टेज हमें चेक करना होता है जिससे में पता चलता है कि हमारा पावर एक्टिवेट है तो और अगर मैं इसमें आपको यहां पर टाइप टू बताओं यह दो टाइप वन हो गया इस थिम्जा है फया प्रेस करेंगे को जो कि प्यम् साप्लाइट न्यौकर एसने नहीं च्रinhatus श्रberg वहाइव uh हो historically सकते हैं अच जो 1 की सप्लाइब है उनोरे वांट्योट्व की सेख सतते हैं हैं और हमारा पावर होक्ट तैसक्ष कि नहीं है जिसमें PMU clocking, XO की supply जो कि आपके WTR जो कि इसके XR में जाएगी तो यह अलग-अलग WCN मतलब Wi-Fi तो यह अलग-अलग आप इसमें इसको चेक करते हैं प्लस पावर को चेक करने का सबसे और असान तरीका जो कि MediaTek में भी होता है वो एक सिंपलता तरीका होता है उसके VDDRTC का यह capacitor पर वोल्टेज चेक कर लो तो यह भी इससे पता चल जाता है कि यह power okay की नहीं okay है और आप देख सबते हैं कि कि यहाँ पर आपको इसारे NTC यहाँ पर देखने को मिलेंगे और यह temperature है जिसके यह NTC लगे होते है प्लस यह Board ID यहाँपर आपको देखने को मिलेगा तो पहले मैं आपको देखाता हूं कि में आगे यह देखिए यह देखे यह देखे यह बूर टेंपरचर अडीची है ठीक है और यह भी आपको देखे आर फे डीची है मतलब यह टेंप्रेचर एक थंपर लगा तो अगर त्मिस्टर की बात करें तो यहां पर आपको एक यहां प태 को सैक्राइफ और यहां Peики अपको देखने को मिल रहा है यहां पर देखे सहते हैं से इसे पूरा options यहां पर आपको देखा जा रहे हैं, यह सारे आपके GPIO के sections के लिए हैं, यह TXX यहां पर आपको जैसे कि देखने को में रहा है, तो यह जो supply है, यह भी आपको समझनी होती है कि यह supply कहा जा रही है, तो total जो IC का data sheet है, यह बहुत complicated नहीं है, काफी easy है, इसको समझना अगर कोई ठक हो, तो आपको बहुत easily समझा सकता है, और आपको काम करने में असानी मिलती है, हलाकि चलते हैं अब सीडे, यह course दो साल के valid होगा, इस course में आपको बहुत कुछ नया update करते रहते हैं, अगर आप IC पर काम कर रहे हैं, और Android पर काम कर लेते हैं, आइफोन पर काम करके अच्छे पैसे कमा लेंगे, इसका पूरा पावर IC समझाओंगा, अगर आपको समझना है, तो मुझे कमेंट करके बताएगा, इसका अभी मैंने अपने ग्रूपों में डाला हुआ है, तो मेरे स्टूडेंट हैं, हमने अपसे उनको ग्रूपों में अपडेट देना च यहां पर अगर मैं बात करूँ, मेरे को में कर व्यूदी, बीएरि औरी सिटी की सपलाई मिलने चाहिए, तो पहले व्यारि वीर्टिय की सपलाई को चेक करूंगा, वह तोपलाई मिल रही है हिं Васो नहीं मिल रही है, कि वो सप्लाई कि चेक करनी होगी यह मेरे पावर के पास इन क्यापेशिक ड़नी तो कि नोटेस कीज़ेगा कि यहां पर वन पॉइंट सेवन आ रहा है कि यहां पर देखिए डो वुल्टेज आ रहा है तो इसका मतलब है कि मेरी कि वुल्टेज मेरा बन रहा है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर टीम वुल्टेज बन रहा है तो सबसे पहले हम इसमें क्यूंकि हमारे वुल्टेज बन रहा है और अब हमें चाहिए कॉल्टेजए बन रहा है सब्सक्राइब कि हमारा इसका मतलब है कि हमारा को ही है यहां पर देखते हैं यह भी बन पॉंट को इट बन रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह बन रहा है यह आपका लोगर यूट यह यह भी आपका वुल्टेज बन रहा है कि यह और इधर आप देख सकते हैं कि इधर भी एक आपका व्ल्टेज बन रहा है तो बिसीकली देखिए पावर तो पूरा एक्टिवेट हो रहा है और एक्टिवेट में कैसा होता है कि जो किस्टल होता है वह पहले होना बहुत ज्यादा जोड़ी होता है कि यहाँ पे क्स्टल को एक बार चेंज करींगे हो मर्न पृपर एक रिगॉड प्रेजिल्ट बना रहा तो कोई नहीं बना रहा है मैं सबसे पहले हम इसका किस्टलेंच करتे है और ज़्यादा तर टेक्निशनों का ध्यान किस्टल पर जाता नहीं है। रीजन है कि उनको स्विक्ट्वेंस सही से समझ में आता नहीं है और किस्टल पर ध्यान जाता नहीं है। तो किस्टल चेंज कर लेकर हैं यहाँ पर। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और IC चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU EMMC पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करे एडमिशन के लिए हम आपको देंगे गैरंटी वर्क, तीन दिन में पौवर IC और चौथे दिन में CPU करवा देंगे हम देंगे IC पैड लाइन की जानकारी, यहां हॉस्टल में इसकी सुविधा फ्री है, हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, यह आपसे वादा है क्या आप अपनी दुकान का काम दुसरों को दे रहे हैं, क्योंकि आपसे IC लेवल का काम नहीं आता और आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए, पर वह भी नहीं सीख पाए और नहीं यूट्यूब में सल्यूशन देखने का फाइदा मिल रहा है तो आज ही जुआइन करो देश का सबसे बरहा चिप लेवल, मोबाइल इंस्टिटूट एशिया टेलिकॉम, जो आपको देगा आपके काम की गारंटी एशिया टेलिकॉम देश में, एडवान्स मोबाइल ट्रेनिंग इंस्टिटूट में सबसे बेस्ट क्यों है, हमारे यहां स्टूडेंट को मिलते हैं बारा घंटे में, साथ घंटे, सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थोरी क्लास यहां स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेर करके सिर्फ दिखाया जाता है, यहां बेसिक से एडवान्स सीखाया जाता है, जिसमें हाडवेर EMC सॉफ्टवेर है पर हमने इस फोन के किस्टल को चेंज किया है और हमने कुछ भी नहीं किया और जो स्पेंस के इसाफ से मामला था हमने वह किया है अब मैं सब बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे कि किस्टल क्यू बदला क्या है यह चीज तो आपको समझना होगा और अभी के सैट बनाने के लिए अब आप देखिए अगर कोई और टेक्निशन होता तो आप तक तो इसका सीप्यूई में से सब रिबॉल करके बैट चुका हो होता हो है कि और यस बोमूट को सेमपर कर दिया होता है कि को Walmart है को कि अभन है। है अब हम यहां पर चेक्ड करेंगी हमें यहां पर यह मिल रहा है हुआ है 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 तो का अभिन पर हमारी हिए भी प्रादा उसको भी चेक आउट करते रही है कि यूएजबी एंपियर हमें क्या दिखा रहा है कि देखिए 1.6 चला गया और इसका मेरी लब है कि हमारा साइट ओन हो गया देख लिए हमारा साइट ओन हो चुका है हां ऑर ये सेट ऑन गयाक केबल Cayable सिरड ट्ल चेंज करने के वज़ है लोगा और यह शाहं देखर नहीं है इस वज़ेसे यहां पर यह आपको वाइंद जी चला गया वावापस तो कहने का मतलब यह सिर्फ किस्टल चेंज करने के वज़ए से आप 1.6 पे यह जा चुका है और मतलब यह ओन हो चुका है और इसमें डिस्प्ले आ गया है और पहले तो इसमें कुछ भी नहीं आ रहा था हम डिसी से भी चेक करेंगे कि डिसी में अभी यह क्या दिखा रहा है हो डिस्प्ले दिखा रहा है पर बैटर्री का सिम्बॉल रहा है यह देख सकते है अब हम एसमारास हो चुका है इसको बैटरी बैटरी का प्राब्लम या समिंस सें सbellIG का में में नारल तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि अबने सरह के सिर्फ किस्टal चेंज किया है और एक सुक्वेंज के साफ से हमने इसको बनाया है और यह कोई तुक्के में नहीं बना कि अगर हम आपको यहां पर बताएं कि तुछ कर रहा है यही फॉन बूट नहीं कर रहा था और यह फॉन बूट कर गया है इसका मतलब हमारा फॉन होचुका है और इसमें बिल्कुल लगी है अगर आपको यह पावर समझना है अगर आप कॉमेंट करके बताइए बाकी में इसका अपडेट अपने गृपों में डालूंगा और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप यह से टेलिकॉम को जोइन कीजिए आपको क्या मिलेगा क्या ने मिल लेखने का जिद है मेरा फटूर जिद है मेरा गुरूर जिद है मेरी जुरूर